आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि ब्यवाहियों की लड़कों को कौन से साथ गलतियां नीग करनी चीये। वास्तु सास्तर के हिसाब सहां आपको बताने जा रहे हैं। वास्तु सास्त्र में कई नियम बताएगे जिनका पालन करने से चीवन को सुखी और स्मृत्त बनाया जा सकता है। वास्तु सास्त्र का प्रभाव बैवाईक चीवन पर भी पड़ता है। आज हम आपको वास्तो सास्त्र से जुड़ी कुछ ऐसी बात के बारें बताने जा रहे हैं जिनका पालन शादी योगे लड़कों को जरूर करना चीए जिसे नियम एक वास्तो विग्यान की माने तो अगर किसी लड़के के उमर विवायोगे हो गई है तो उसे दक्षिन और दक्षिन पक्षिन दिशा में नहीं सोना चीए इससे विवाह में बादाहुत्पन होती है और पती-पत्नी के रिष्टे भी कराब होते है नियम टू वास्तो सास्त के नुसार विवायों के पुर्शों को काले रंग के कपड़े और चीजों का इस्तमाल कम करड़ा चीए इससे आपके बैभार में नाकरत्मक्ता बढ़ती है और काला रंग अशुब्दा का कारट है जो आपके बाहिक शीवन पर प्रफॉर डालता है नियम तीसरा यदि संबब हो तो अपने विस्तर को जो आपका विस्तर जिस पर आप सोते हैं उसको दरवादे के नज़्दीक रखें अगर आपके साथ वाले कमरे में कोई और भी रहता है तो इस बात का ख्याल रखें अगला नियम वास्तो सास के अमसार जिसस्तान पर बीम लटका हुआ हूँ वो जगह भी अशुब मानी जाती है विवाह योगे लड़के ऐसी जगह पनास हुएं जहां बीम लटका हुआ हूँ अगला नियम जिनका भी विवाह होने वाला है या विवाह योग पुरुश है उनके कमरे का रंग गहरा नहीं होना चीए दिवारों का रंग चंकीला, पीला, गुलाबी शुब होता है इससे आपके विवाह में आ रही सभी तरकी मुश्किले जहें वो दूर हो जाती है अगला नियम बिवाह योग लड़कों को ऐसे कमरे में सोना चीए जिनमें एक से अधिक दर्वाजे है चलो आजकल तो फ्लैट सस्टम है तो दर्वाजा तो कहरे की होगा पर उस कमरे में हवा और रोशनी का प्रवेश जो है वो प्रॉपर रहने चीए मतलब हवा और रोशनी का प्रवेश जहां पे कम हो वहां पे आप सोने से बचिए और आक्री नियम जो हम आपको बताते है बिवाह योग लड़कों को अपने दिश्तर को इस तर रखना चीए जिसे सोते समून के पैर उत्तर और से दक्षन दिश्या में हो हलेंके नियम सब पे लागू होता है पर जो विवाह योग लड़कों पे खास लागू है इस नियम का पारण करने से आपकी विवाह में आरेज सभी बाधाएं दूर होगी और आपको उत्तम जीवन साथी की प्रात्ति होगी तो धन्यवाद आपका हमारी चैनल पे स्वागत है आप हमारी चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीचिए और आपके फोन में चो एक बैल दिख रहा है उस बैल को आप दबा दें ताकि हमारे पूस्टिर जो वीडियो हैं वो आपको मिलते रहें धन्यवाद